के माध्यम से आप तक मुझे पहुंचने का अवसर प्राप्त हुआ और आप मुझे जो है इस संस्मरण को व्यवस्थित करने के लिए आप मेरे साथ हैं। आप कुछ गुरु जी के बारे में अनुभव बताएंगे? हाँ।
देखिए, हमारा तो सौभाग्य है कि यहाँ पे हमारा जन्म हुआ और हम गुरुजी के पड़ोसी भी हैं, सौभाग्य की बात है। और हमारे दर्शन तो नित्य हुआ करते हैं, ये भी एक बड़े सौभाग्य की बात है। आप इतना दूर से चल के आए हैं और हम पड़ोस में ही रहते हैं और प्रायः यहाँ आगमन होता रहता है।
वाह,
कई शुभ अवसरों पे या संयोगवश यहाँ आना जाना होता है और बड़ा अच्छा लगता है। और आज तो हम धन्य हुए कि आप इतनी दूर से चल के यहाँ पे आए हैं गुरुजी दर्शनों के लिए, ये भी हमारे लिए सौभाग्य की बात है। और आपकी सेवा का अवसर मिला, ये परम सौभाग्य की बात है।
बहुत
इसके लिए हम आपको धन्यवाद देते हैं।
अच्छा। आप <clears throat> गुरु जी के साथ कुछ आपके संस्मरण रहे, कभी आपकी उनसे भेंट हुई और कैसा अनुभव रहा, कुछ संस्मरण आप हमें सुनावें।
हाँ गुरुजी जी, गुरुजी से जी एक बार विद्यालय के सिलसिले में गुरुजी हमारे घर आए थे। गुरुजी का एक सपना था कि एक महाविद्यालय की स्थापना की जाए, तो वो ये विद्यालय मेरे गांव में ही अभी कला वहाँ स्थापित करना चाहते थे, लेकिन दुर्भाग्यवश वो ज़मीन विवादित थी, उनका सपना हम लोग पूरा नहीं कर पाए। काफ़ी प्रयास किया गया, काफ़ी प्रयास किया गया प्रशासनिक स्तर पर भी, लेकिन बात नहीं बन पाई। तो वही एक प्रथम और शायद अंतिम अवसर हमें उनके दर्शन का प्राप्त हुआ।
अच्छा, बहुत सुंदर।
जी, और बड़ा मृदु स्वभाव, और क्या कहें उनकी <laughs> कितनी प्रशंसा करें कम ही है।
चले। अच्छा, क्षेत्र में उनके प्रति जो है लोगों का क्या उत्साह है <clears throat> और उनके प्रति कैसा उनको सम्मान प्राप्त होता है, यहाँ के लोगों की दृष्टि उनके विषय में क्या है, इस विषय में भी आप बताएं।
क्षेत्र में यहाँ के लोग ऐसे महापुरुष को पाकर और खुद को गौरवान्वित महसूस करते हैं। आप किसी से भी बात करेंगे तो सिर्फ और सिर्फ उनकी प्रशंसा ही करेगा, किसी के मन में दुर्भाव नहीं मिलेगा आपको। ये उनकी एक पूंजी है। बड़ा ही मृदु स्वभाव, सौम्य स्वभाव और अच्छा व्यक्तित्व। अब ये दुख की बात है कि आज हमारे साथ हमारे बीच में नहीं है, और
बहुत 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 धन्यवाद।
उनकी यादें हमारे साथ जरूर हैं और हमेशा रहेंगी।
ठीक है, अब आपने बड़ी एक अच्छी बात बताई कि गुरु जी की
आपकी कुछ उम्मीद उनके परिवार से?
हम उम्मीद करते हैं कि गुरुजी का जो सपना था एक महाविद्यालय की स्थापना की, वो कोई ना कोई तो ज़रूर ही पूरा करेगा।
और
बहुत वाह, ये तो बड़ी अच्छी बात है।
और
एक नई परिकल्पना के बारे में मालूम चला, गुरु जी के महाविद्यालय की स्थापना के प्रति जो विचार थे और प्रयास हुआ है, तो हम लोग भी लोगों को जागरूक करेंगे और ऐसा प्रयास जरूर।
जी काफ़ी प्रयास हुआ था, लोगों का पूरा सहयोग था, लेकिन प्रशासनिक समस्याएं कुछ उसमें ऐसी हैं
अच्छा अच्छा अच्छा, तो ठीक है, यदि ऐसी बात है तो हम भी विचार विमर्श करके और इस जो है कार्य में, इस संकल्प में जो है गुरु जी के संकल्प में।
जी। और हम ये आशा करते हैं कि उनके पुत्र इस प्रयास को, भगीरथ प्रयास को जारी रखेंगे और सफल होंगे।
हाँ हाँ, बहुत बहुत ठीक, बहुत बहुत धन्यवाद, thank you.
हाँ, तो सेल्फी लेंगे। यही महाविद्यालय बनवाना है
अच्छा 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 अच्छा, अपना
गाँव में होंगे। और गुरु जी के मातृभूमि के दर्शन के लिए
हाँ हाँ
प्रणाम।
भाई साहब प्रणाम। भैया बैठिए।
हम गुरु जी के मातृभूमि के दर्शन करे आए रहे।
अच्छा अच्छा अच्छा।
हाँ, और आप लोगन के सौभाग्य से दर्शन होत बा।
बहुत मतलब कि एक माननीय स्मरणीय दोनों चीज़ उनके अंदर था, इसलिए मैं अपने को सौभाग्य समझता हूँ। ऐसे ऐसे मतलब कि संसार में आवे उन्हीं जीव का स्मरण किया जाता है। इंसान की खुशबू रहती है, इंसान बदलते रहते हैं, और दरबार लगा रहता है यहाँ, दरवान बदलते रहते हैं।
वाह वाह, बहुत सुंदर।
जो हिम्मत वाले माझी हैं तूफानों से टकराते हैं, इन तूफानों का क्या कहना, तूफान बदलते रहते हैं।
वाह
जो पक्के हैं इकरारों के, इकरारों पर मिट जाते हैं, जो बातों के बातूनी है ऐलान बदलते रहते हैं। ए मानो पागल तू क्यों मरता है वरदानों पर, बलिदान ही जिंदा रहते हैं, वरदान बदलते रहते।
क्या बात है, बहुत।
वाह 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 वाह।
बहुत।
आपका शुभ नाम?
मैंने ब्रजेंद्र नाथ तिवारी।
माननीय ब्रजेंद्र नाथ तिवारी जी से आपने गुरु जी के बारे में जो संस्मरण सुना, इससे आप जरूर अभिभूत हुए होंगे और निश्चित ही ये जो है प्रेरणा स्रोत हैं और हम आपका दर्शन पा करके बहुत ही धन्य हुए। हम आपको प्रणाम करते हैं।